Hello friend, welcome to my channel. तो आइए आज हम काजू के बारे में बात करते हैं। काजू को अक्सर हम ड्राई फ्रूट, मिठाइयों, कई सारे पकवानों में, सब्जी में, चटनी आदि तरीकों से खाते हैं। काजू में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिससे यह एंटी एजिंग का काम करता है। काजू खाने से शरीर का मेटाबॉलिज्म सही रहता है और दिल की बीमारी भी दूर होती है। काजू में भी magnesium, potassium, copper, zinc, iron, manganese, selenium जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जो इसे गुणों का खजाना बनाते हैं। काजू में वसा की मात्रा अन्य नट्स की तुलना में बहुत कम होती है और इसमें ओलिक एसिड की मात्रा अधिक होती है, जो हमारे हृदय स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। काजू में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बहुत कम होता है और इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट हमें दिल की बीमारियों से दूर रखते हैं। काजू में सोडियम की मात्रा बहुत कम होती है और इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत अधिक पाया जाता है, जो हमारे ब्लड प्रेशर को नियंत्रण में रखता है। काजू खाने के फ़ायदे बालों के लिए भी हैं। काजू में कॉपर पाया जाता है। काजू के नियमित उपयोग से बाल लंबे, घने, मजबूत और चमकदार बनते हैं और बाल झड़ने की समस्या भी दूर हो जाती है। नियमित रूप से काजू का प्रतिदिन सेवन करने से पित्त में पथरी होने का खतरा भी कम होता है। काजू में प्रोटीन अधिक मात्रा में होता है। काजू तैलीय और शुष्क त्वचा के लिए लाभदायक है। काजू का तेल सफ़ेद दागों पर लगाने से धीरे धीरे सफ़ेद दाग मिट जाते हैं। काजू के नियमानुसार सेवन करने से इंसुलिन की मात्रा बढ़ती है, जिससे मधुमेह नियंत्रित रहता है। काजू में विटामिन और मिनरल्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। यह गर्भवती महिलाओं के लिए भी अच्छा आहार होता है। इसका नियमित उपयोग गर्भवती महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। काजू हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है। काजू खाने से शरीर को ऊर्जा मिलती है और थकान दूर होती है। काजू में एक प्रकार का तेल होता है जो विटामिन बी का खजाना है। खाली पेट काजू खाकर शहद खाने से स्मरण शक्ति जल्दी बढ़ती है। काजू शरीर में खास पोषण तत्वों की कमी को दूर करते हैं। शरीर का मेटाबॉलिज्म भी ठीक रहता है और कई सारी बीमारियां दूर रहती हैं। यह आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी सहायक है। यह आँखों से संबंधित बीमारी से बचाता है और आँखों की मांसपेशियों को मजबूत करता है। काजू आयरन का अच्छा विकल्प है। यह आयरन की कमी को पूरा करने के साथ ही रक्त की कमी को भी दूर करता है। एनीमिया के मरीजों के लिए काजू फायदेमंद है। काजू के अधिक मात्रा में सेवन से नुकसान हो सकता है।
अधिक सेवन से पेट खराब जैसी समस्याएं हो सकती हैं। काजू में कैलोरी अधिक मात्रा में होती है। इसका अधिक सेवन से आपके वजन बढ़ सकता है। सिर दर्द और माइग्रेन से पीड़ित लोगों को अधिक मात्रा में काजू का उपयोग नहीं करना चाहिए। इसमें मौजूद अमीनो एसिड सिर दर्द और माइग्रेन के दर्द को और बढ़ा सकता है। काजू को भी पाँच छः घंटे भिगोकर खाएं और दिन में चार पाँच काजू खाएं तो यह कभी नुकसान नहीं पहुंचाते। काजू की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए आप इसका सही और उचित मात्रा में सेवन करके लाभ उठा सकते हैं। किसी भी चीज़ को अगर हम उचित मात्रा में और उचित समय तक खाते हैं तो हमें कोई भी चीज़ नुकसान नहीं पहुंचाती। तो फ्रेंड, इस तरह से काजू से जुड़ी हुई इतनी ही बातें और हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातें मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।